हेलो फ्रेंड, मैं Sanjay Gop स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड, रेलवे ने एनटीपीसी के एग्जाम का आंसर की जो है जारी करने का डेट जो है वो घोषित कर दिया गया। फ्रेंड, अभी अभी जो है आप एनटीपीसी का एग्जाम जो है वो खत्म हो चुका है सारा फेज का। तो फ्रेंड, यहाँ से रेलवे ने जो है आंसर की व्यूज़ करने का डेट जो है वो जारी कर दिया। और साथ ही इसमें फ्रेंड आपका अगर कोई क्वेश्चन में कोई डाउट है या कोई जो है आपको ऑप्शन की आप जो है चेंज करने का मिल सकता है, राइजिंग ऑफ ऑप्शन का भी यहाँ पे ऑब्जेक्शन का ऑप्शन मिला हुआ है, ठीक है। फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या नोटिस में लिखा हुआ है, ठीक है friend. For requirement of various NTPC graduate and under graduate post first stage CBT computer test one, ठीक है। Viewing of question paper response and keys, raising of objection if any to questions या ऑप्शन या कीज। तो फ्रेंड यहाँ पे जो है आप जो है अपना क्वेश्चन पेपर को व्यू कर सकते हैं, उसका आंसर की आंसर भी आप जो है उसका देख सकते हैं। अगर आपका किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है, ऑब्जेक्शन है, तो आप जो उसको क्वेश्चन का में ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, ठीक है, राइजिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड आइए जानते हैं कि आप जो इसमें कैसे जो है क्वेश्चन में राइज कर सकते हैं या कब से इसका जो है डेट जो है व्यूज़ करने का रखा गया, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं the computer based test of NTPC post against E N zero one दो हज़ार उन्नीस वाज कंडक्टेड फ्रॉम अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार बीस से लेकर आपका जो है इकतीस जुलाई 2021 तक इसको कंडक्ट कराया गया था, ठीक है फ्रेंड। दिसंबर से लेकर जुलाई तक में इसको कंडक्ट कराया गया था। In order to enable candidates who appear in CBT one to view their question paper responses and answer key, a link has been provided on the website of RRB which will be active from 16 अगस्त 2021 से लेकर आठ बजे से लेकर जो आपका तेईस अगस्त तक आप जो है इसका देख सकते हैं, ठीक है। सोलह से लेकर तेईस अगस्त तक आप जो है क्वेश्चन का अपना जो है आंसर देख सकते हैं, या कुछ क्वेश्चन में आपको डाउट है तो उसको आप जो है ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। आगे क्या लिखा है देखिए, यहाँ पे डेट दिया गया है। आगे इसमें है after viewing the detail of above objection if any regarding the question, आपको जो है क्वेश्चन के रिगार्डिंग कोई ऑब्जेक्शन है तो option and keys of published can be raised by the candidate for which the time schedule fee and procedure is given below. तो फ्रेंड इसमें आपको कुछ फी लगेगा, उसका भी बात इसमें आगे करेंगे। तो कुछ फी दे के जो आपको अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है कि आपको लगता है कि ये क्वेश्चन का आंसर मैंने सही दिया है और इसका ऑप्शन ये नहीं होगा, तो आप उसको राइज कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कुछ फी लगेगा, तो चलिए देखते हैं कि इसमें कितना आपको फी लगने वाला है, ठीक है। पहला देखिए कुछ टाइम शेड्यूल यहाँ पे दिया गया है, viewing the question paper response and keys. तो फ्रेंड इसमें जो आप क्वेश्चन पेपर को देख सकते हैं, रिस्पॉन्स की देख सकते हैं, और इसका आप जो है आंसर की कब से देख सकते हैं, देखिए सोलह अगस्त से लेके आप जो है इसको देख सकते हैं कब तक, तो अठारह अगस्त तक, ठीक है। सोलह से लेके आप जो है इसको देख सकते हैं। अठारह से आपको क्या करना है, देखिए raising of objection against the question, option and keys and online fee payment. आपका अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप जो है ऑब्जेक्शन को राइज कर सकते हैं, ऑब्जेक्शन उठा सकते हैं, और फी जो है पेमेंट करने का इसमें डेट रखा गया अठारह अगस्त से, ठीक है। और फ्रेंड इसमें है क्लोजिंग डेट, तो closing of viewing the question paper, objection raising and the payment window, ये तेईस अगस्त को आपका जो है क्लोज हो जाएगा। मतलब आप जो है सोलह से लेके अट्ठाईस सॉरी सोलह से लेके आप तेईस अगस्त तक जो है उसको आप क्वेश्चन को देख सकते हैं, आंसर की देख सकते हैं। अगर किसी क्वेश्चन में आपको डाउट है डाउट है तो आपको उसका ऑब्जेक्शन भी राइज कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि इसका फीस कितना यहाँ पे लगने वाला है क्योंकि कोई भी हम लोग ऑब्जेक्शन करते हैं क्वेश्चन में तो उसका कुछ मिनिमम फीस जो आपको वो देना पड़ता है। तो इसमें देखते हैं क्या फ़ी है। तो देखिए फ़ी के बारे में क्या लिखा गया था, prescribed fee of raising objection R S fifty rupees plus applicable bank service charge per question. In case the objection raise is found to be corrupt, the fee paid against such valid objection shall be refund to the candidate. तो फ्रेंड इसमें कहा गया है कि पर क्वेश्चन पे आपको जो है पचास रुपये का यहाँ पे फ़ी लगेगा, ठीक है। पर क्वेश्चन कितना फ़ी लगेगा इसमें, पचास रुपये का आपको फ़ी लगेगा, प्लस इसमें कुछ बैंक का आपका जो है वो चार्ज लगेगा, कुछ बैंक चार्ज इसमें आपका जो है वो लगेगा। अगर लेकिन अगर आप जो क्वेश्चन राइज किए हैं अगर वो सही हो जाता है, आपका आपका क्वेश्चन अगर सही राइजेशन आपका, तो फ्रेंड अगर आपका जो है ऑब्जेक्शन सही हो जाता है, ठीक है, तो रेलवे जो आपको रिफंड कर देगी वो पैसा, ठीक है। The refund will be made to amount from where the candidate has made online payment, और आप जो ऑनलाइन पेमेंट जिस माध्यम से करेंगे उस माध्यम से आपका जो है वो रिफंड हो जाएगा, ठीक है। नोट क्या लिखा है देखिए, for payment using debit card all bank RuPay debit card are allowed, SBI का Visa Master card debit card are allowed है। थर्ड है other bank Visa Master debit card can not be use, ठीक है। फ्रेंड इसमें क्या दिखा है, ऑल बैंक का रुपे डेबिट कार्ड अलाउड है और एसबीआई का वीज़ा मास्टर कार्ड जो है आपका डेबिट कार्ड वो अलाउड है, लेकिन अदर बैंक का वीज़ा भी अलाउड नहीं है, वीज़ा कार्ड भी अलाउड नहीं है, मास्टर कार्ड भी अलाउड नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो फ्रेंड आपको जो है या एसबीआई से करना है या किसी अदर बैंक के रुपे डेबिट कार्ड से आपको जो है करना है, ठीक है। यहाँ कुछ प्रोसीड्योर लिखा गया है, किस प्रोसेस से आपको जो है वो राइजिंग करना है क्वेश्चन। देखिए प्रोसीड्योर फॉर राइजिंग ऑब्जेक्शन, आप जो अपना ऑब्जेक्शन को राइज कर सकते हैं। The detail procedure with necessary guideline with available in the link provided on the official website, इसके लिए आपको एक लिंक जो है वो प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है friend. Candidate are advise to raise objection if any, अगर आपका कोई ऑब्जेक्शन है तो आप उसे राइज कर सकते हैं well before the final date and time, अर्थात तेईस अगस्त दो हज़ार इक्कीस। तो आप जो है तेईस अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक जो है अपना क्वेश्चन को राइज कर सकते हैं अगर आपका कुछ क्वेश्चन में डाउट है तो, ठीक है। Hereafter which the representation from the candidate on the question option या की ETC will be entertain, ठीक है। फाइव क्या लिखा है, the decision of RRBs on the objection raise shall be final and binding and no further correspondence shall be entertain from the candidate in the matter. तो फ्रेंड इसमें कहा गया है कि जो डिसीजन होगा वो लास्ट जो डिसीजन होगा फाइनल डिसीजन वो रेलवे की तरफ से ही लिया जाएगा, कैंडिडेट की तरफ से इसमें जो है उसका कोई भी फाइनल डिसीजन नहीं लिया जाएगा, ठीक है फ्रेंड। ये डेट देख सकते हैं, ये आज ही के डेट में आया। तो फ्रेंड आपका अगर किसी क्वेश्चन में आप जो है डाउट पाइएगा तो उसको जो है क्वेश्चन को राइज कर दीजिएगा, ठीक है, ऑब्जेक्शन उसका राइज कर देना है, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो एक बार डेट देख लीजिए आप, सोलह अगस्त से चलेगा आपका, सोलह अगस्त को आप देख लीजिएगा, एक लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा हर एक आरआरबी के वेबसाइट पे, आप जो अपना रोल नंबर और सिंपली अपना जो है वो पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। ये सोलह से लेकर तेईस तक चलेगा। तो फ्रेंड ये जानकारी आया था फ्रेंड, आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद है। फ्रेंड वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिएगा और फिर चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।